किसान भाइयों, Hero Organic की इस वीडियो में आप सभी का स्वागत है। किसान भाइयों, आजकल एक लहर चल रही है इंटरनेट पे, seedless lemon, seedless lemon, seedless lemon. क्या है ये? क्या इतना अच्छी वैरायटी है कि किसान लोगों ने आंख बंद करके सोच के कि हाँ भाई बीजों नीम में से, नींबू में से बीज नहीं निकलेगा तो वो बहुत तेज़ी से बिकेगा, क्या ऐसा है? तो हम लोग आप लोगों के लिए आज एक वीडियो लेकर आ रहे हैं Seedless Lemon की वैरायटी की। यहाँ जहाँ पर हम हैं, यहाँ पे Seedless Lemon की पौध तैयार की जाती है गुट्टी से। हम लोग इसके पक्ष में नहीं हैं वर्तमान में, क्योंकि इस वैरायटी का सैलड में इस्तेमाल नहीं होता है, क्योंकि इसका साइज़ काफ़ी बड़ा होता है। तो किसान भाइयों, ये इस कृषक ने, इस नर्सरी मैन ने यहाँ पे गुट्टी तैयार की हुई है, क्योंकि डिमांड काफ़ी आ रही है पूरे भारतवर्ष से। लेकिन डिमांड आने के बाद में फेलियरिटी, जब वो माल नहीं बिकता है तो देखने को मिलती है, जिससे काफ़ी कृषकों में हताशा फैली हुई है। हमारे पास पूरे भारतवर्ष से फ़ोन आते हैं कि मैंने Seedless Lemon लगा लिया और साहब मार्केट में नहीं बिक रहा है, कहाँ बेचें। तो आप लोगों को प्रोसेसिंग यूनिट ढूंढने की आवश्यकता पड़ेगी इसके लिए। बिकेगा, सब कुछ बिकता है, कोई दिक्कत नहीं है। लेकिन ये देखिए, इसे लगाने से पहले कि आपके यहाँ पे प्रोसेसिंग यूनिट है या नहीं, प्रोसेसिंग यूनिट इसे बड़ी खुशी के साथ ले लेती हैं। अभी हम लोगों ने एक नींबू तोड़ा है, आप देख रहे हैं छोटे छोटे नींबू लगे हुए हैं। ये नींबू है Seedless Lemon, अभी कच्चा है, तो इसको काफ़ी बड़ा होता है जब जाके इसके अंदर रस बनता है। लेकिन जो प्रचारक भाई हैं, कृषक भाई हैं प्रचारक, वो इसका छोटा ही नींबू तोड़कर दिखाते हैं। लगभग ये 60 से 90 ग्राम, और अगर इसे सही टाइम पे ना तोड़ा जाए तो 150 ग्राम तक भी चला जाता है। आप ये देख सकते हैं कि ये सामने नींबू लगे हुए हैं।
কোথায় রয়েছেন?
मैं अभी एक नींबू तोड़वाता हूँ।
চালায় রয়েছেন? বাড়ি চলেন বাড়ি চলেন বাড়ি যাই ভ্যানটা লে রাস্তায় রাস্তায় লাগান শহীদ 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 এসে
अभी ये ये नींबू तोड़िए ज़रा, तोड़ पाएंगे?
नहीं नहीं यहाँ से लेते थे।
তাড়াতাড়ি তাড়াতাড়ি।
नहीं, वो सामने।
ভ্যানটা লে ওই চালাই চালাই ওঠেন। আর ভ্যানটা একেবারে ফারুকির দোকানে দোকানে দেখছি আমি।
तो आप देख सकते हैं जहाँ जहाँ भी है जो मैच्योरिटी पे है लेमन,
দাঁড়াও, আমি আনছি, আমি আনছি ভাই। ও লেগে হবে না, পাকা লেবু লে দাঁড়াও।
वो सामने से तोड़िए आप।
বলেছি পাকা লেছে
तो
হাত যাচ্ছে না।
एक तो अन, इसके अंदर पैर रख के जाइए दोनों।
ওই যা।
ये देखिए नींबू है एक तो पहली बात तो इसकी शेप जो है वो अंडाकार होती है। ये देखिए अंडाकार, अंडाकार नींबू हमारे परिवारों में बहुत ही कम पसंद किया जाता है।
ठीक है तो पहली चीज़ तो हमें इसमें सैलड के मतलब की वैरायटी नहीं है। अब ये देखिए एक नींबू ये हमारे पास और आया है। अब आप इसे देख सकते हैं मेरे हाथ में, थोड़ा इसका जूम मैं कम करता हूँ। आप ये देख सकते हैं ये नींबू है, ये जो कि सामान्यतः बाज़ार में सैलड में प्रयोग नहीं होता है। सारे नींबू लगे हुए हैं काफ़ी, जो भी तैयार नींबू है वो लगभग 80 ग्राम से ऊपर ही है। तो कृषक भाइयों, किसी भी भ्रामक प्रचार में ना आए और अपनी सूझबूझ के साथ ही आप वैरायटी का चयन करें, तभी आपको लाभ मिल पाएगा। ये है, आप ये भी देख सकते हैं, देखिए अब जब पेड़ पे लगा हुआ है, कितना मोटा नींबू है। तो ये नींबू हमारे भारत में नहीं पसंद किया जा रहा है, तो इसे कोशिश करके ना लगाएं, वरना आपको आर्थिक नुकसान का सामना करना पड़ सकता है। ये प्रोसेसिंग की वैरायटी है और अगर प्रोसेसिंग यूनिट है तभी इसके लिए आप जाएं, नहीं तो ना जाएं। इसी शुभकामना के साथ कि मेरी ये वीडियो संदेश आप लोगों को पसंद आएगा, कहीं ना कहीं आपके भविष्य में आपको सही निर्णय लेने में ये मदद करेगा। मैं Hero Organic से राजीव सिंह चौहान आप सभी किसान भाइयों का इस वीडियो को देखने के लिए धन्यवाद करता हूँ। जय हिंद, वंदे मातरम।